Hello friends, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel ease my investment में। फ्रेंड्स, indiabulls group के शेयर में ज़बरदस्त करेक्शन देखने को मिल रही है। मार्केट के करेक्शन के साथ में सबसे ज़्यादा करेक्शन में पार्टिसिपेट करने वाले जो शेयर्स हैं वो इंडिया बुल ग्रुप के हैं। dhani services का शेयर बावन वीक के लो पर तो आ ही गया है, स्टॉक जो है फिसलकर सौ रुपये से भी नीचे आ चुका है। इस स्टॉक ने काफ़ी बड़े रिटर्न्स जो हैं पिछले कुछ क्वार्टर्स में इन्वेस्टर को दिए हैं। बहुत वोलेटाइल स्टॉक है। तो क्या फ्रेंड्स इतनी बड़ी करेक्शन के बाद में अस्सी रुपये अब शेयर का भाव आ चुका है, यहाँ पर क्या माल भरने का मौका है? फ्रेंड्स, इस स्टॉक का फ्यूचर आउटलुक क्या है और इस करेक्शन में क्या ये बड़ी बाइंग अपॉर्चुनिटी है, इस बारे में डिटेल में हम बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, कल हमने अपने चैनल पे इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस और इंडिया बुल रियल एस्टेट के बारे में बात करी थी और बहुत स्ट्रांगली हमने आपको इस बात को बोला था कि इस करेक्शन में अगर आपकी थोड़ी मॉडरेट रिस्क एपेटाइट है तो आप यहाँ पर खरीदारी की तरफ देख सकते हैं और यहाँ से एक रिकवरी एक्सपेक्टेड आप देखिए। इंडिया बुल रियल एस्टेट और हाउसिंग फाइनेंस दोनों ही शेयर में आज अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। Even India bull real estate में तो काफ़ी जो है इंट्राडे में आठ दस परसेंट तक स्टॉक जो है गया है और इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस के स्टॉक में भी एक टर्न अराउंड देखने को मिला है। पर धानी का शेयर आज भी बीस परसेंट के सर्किट के आसपास ही बंद हुआ है। दो दिन में स्टॉक लगभग चालीस परसेंट के आसपास टूट चुका है और फ्रेंड्स लगभग लगभग आप समझिए अड़सठ मिलियन जो है शेयर्स की ट्रेडिंग जो है हो चुकी है और ग्यारह परसेंट के आसपास की इक्विटी एक्सचेंज हुई है। तो आप समझिए कि किस तरह की भारी वॉल्यूम के साथ लोअर सर्किट लगा है। और फ्रेंड्स उसके अलावा लोअर सर्किट पर भी शेयर्स बेचने वालों की लाइन लगी हुई थी। इस स्टॉक में लगातार निगेटिव न्यूज़ फ्लो देखने को मिल रहा है। बयासी रुपये अस्सी पैसे यानी अस्सी रुपये के आसपास ये स्टॉक आ चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पहले डिस्कस करते हैं स्टॉक में इतनी भारी करेक्शन क्यों आ रही है, क्योंकि जो निगेटिव न्यूज़ इस ग्रुप को लेकर आ रही थी वहाँ पे कुछ क्लैरिफिकेशंस के बाद में बाकी स्टॉक्स में तो जो है एक बढ़त देखने को मिली है, पर ये स्टॉक लगातार नई लोज बना रहा है। फ्रेंड्स करेक्शन का कारण क्या है उस बारे में बात कर लेते हैं। फ्रेंड्स निगेटिव न्यूज़ का सिलसिला इस स्टॉक में बना हुआ है। टैमरिंड कैपिटल ने पहले दस मिलियन शेयर्स के आसपास इस कंपनी के सेल किए थे एक सौ तिरपन रुपये के आसपास पे ब्लॉक डील के थ्रू, और B O F A securities Europe ने nine point seven five million share जो है परचेज किए थे। टैमरिंड कैपिटल ने अपनी स्टेक दो परसेंट के आसपास यहाँ पे घटाई है। इसके अलावा एक बड़ी निगेटिव न्यूज़ लास्ट वीक इस कंपनी को लेकर आई थी कि यहाँ पर जो है फर्जी लोन जो है, धानी की जो ऐप है, जो लोन्स वाली ऐप है जो उनकी फुली ऑन सब्सिडरी है, वहाँ से बांटे गए हैं और किसी और का पैन कार्ड लेके किसी और ने फर्जी तरीके से लोन ले लिए हैं। और यहाँ पर जो है जिसकी वजह से काफ़ी ट्विटर पे लोगों ने कैंपेन चलाया था उनकी जो है इंफॉर्मेशन मिसयूज़ होने का, और वो एक काफ़ी नेगेटिव न्यूज़ थी।
इसके अलावा फ्रेंड्स जो है लगातार जो है कस्टमर्स की पर्सनल इंफॉर्मेशन लीक होने से लेके उनके मिसयूज होने से लेके इस तरह के एलिगेशंस भी कंपनी पर लगातार लग रहे हैं। ईडी ने रेड कंडक्ट की थी कल, वो तो एक न्यूज़ है ही फ्रेंड्स। पर्टिकुलरली मेरा जो मानना है कि इस न्यूज़ पे इतना बड़ा रिएक्शन या किसी भी नेगेटिव न्यूज़ पे इतना बड़ा रिएक्शन जो धानी के शेयर में देखने को मिला है, उसका रीज़न ये भी है कि फ्रेंड्स जितना भी ऐप बेस्ड या न्यू एज बिजनेसेस वाली कंपनीज हैं जो जिनके वैल्यूएशंस जो हैं जस्टिफाई नहीं करते हैं, महंगे वैल्यूएशंस पर हैं या लॉस मेकिंग कंपनीज है, उनमें बहुत बड़ी मार देखने को पड़ रही है और धानी भी पूरी तरह से उस कैटेगरी में क्वालिफाई करता है। यहाँ पर भी जो है कंपनी ऑपरेटिंग लेवल पे लगातार लॉस कर रही है, वैल्यूएशंस काफ़ी एक्सपेंसिव हैं और सिर्फ जो है एक ऐप बेस्ड और tech based company, fintech company होने की वजह से मार्केट बहुत एक्सपेंसिव वैल्यूएशंस दे रही थी। अब जब मार्केट में करेक्शन आ रही है तो सबसे ज़्यादा मार इन शेयर्स पे पड़ रही है और ऐसे में निगेटिव न्यूज़ अगर आ जाए और कॉर्पोरेट गवर्नेंस का इशू सामने निकल के आए तो स्टॉक की पिटाई होना तय है। फ्रेंड्स कंपनी का बिजनेस आपको पता होगा, ये मल्टीपल बिजनेसेस में कंपनी है धानी सर्विसेज। इसकी जो धानी सर्विसेज वाली ऐप है उस पर ये धानी वन करके जो है क्रेडिट फैसिलिटी देते हैं। इसके अलावा कंपनी हेल्थ केयर सेगमेंट में भी रिवेन्यू मॉडल पे काम करती है। कुछ सब्सिडरी इनकी जो है ऐप बेस्ड लोन प्रोवाइड करती हैं, उसमें ये जो है काफ़ी पुराने प्लेयर हैं। पुराना, बहुत पुराना तो वो बिजनेस मॉडल भी नहीं है, पर कह सकते हो कि स्टार्टिंग फेज में इन्होंने वो मॉडल स्टार्ट किया था। उस टाइम काफ़ी कम कंपनीज जो है ऐप बेस्ड लोन देती थी। इसके अलावा स्टॉक ब्रोकिंग का बिजनेस है, मल्टीपल सेगमेंट्स में ये कंपनी प्रेजेंट है। पर फ्रेंड्स मुझे धानी सर्विसेज में थोड़ी सी प्रॉब्लम ये लगती है कि किसी भी वर्टिकल में ना तो ये बहुत बड़े लीडर हैं, ना ही कोई सब्सटैंशियली रिवेन्यू जनरेट कर रहे हैं। कहीं ना कहीं पेटीएम की तरह इनका भी बिजनेस डाइवर्सिफाइड तो बहुत है, पर कहीं भी ये लीडर नहीं है और बिजनेस में फोकस की कमी है। ऑपरेटिंग लेवल पर भी कंपनी लॉस कर रही है। लगातार पिछले तीन क्वार्टर में भारी भरकम लॉसेज जो हैं कंपनी की तरफ से देखने को मिले हैं। इंडिया बुल वेंचर इस कंपनी का पहले नाम हुआ करता था, उसको चेंज करके जो है धानी सर्विसेज कर दिया और मल्टीपल सेगमेंट्स जो है एक ही इन्होंने ऐप में देने की कोशिश करी है और जो है बिजनेस मॉडल जो है टैक्स सेविंग न्यू जनरेशन का बिजनेस कंपनी करती है। तो फ्रेंड्स इतनी गिरावट के बाद क्या कोई बाइंग अपॉर्चुनिटी है? देखो फ्रेंड्स जो बात कल real estate, India bull real estate और इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस को लेके हमने कही थी, वो कन्विक्शन धानी पर नहीं आता है। पर फिर भी मैं ये बात कहूंगा कि जिस वर्टिकल में ये है वो बिजनेस थोड़ा सा प्रॉमिसिंग है और वहाँ ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है। अब ये कितना मार्केट शेयर कैप्चर कर पाते हैं और इस कॉर्पोरेट गवर्नेंस के जो इश्यूज हैं कंपनी में, इसके अलावा जो और नए नए इश्यूज निकल के आ रहे हैं उनसे कैसे डील करते हैं, वो एक देखने होगा आने वाले टाइम में किस तरह के डेवलपमेंट्स होते हैं। पर बिजनेस में ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ हैं और इन्होंने अपनी ब्रांड क्रिएट करी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कल जैसे हम इंडिया बुल रियल एस्टेट और हाउसिंग की बात कर रहे थे कि मॉडरेट रिस्क एपेटाइट है, तो आप एक बार को देख सकते हैं, रिवर्सल देखने को मिलेगा। धानी के बारे में मैं बोलूंगा कि जिनकी हाई रिस्क एपेटाइट है और जो इस तरह के बिजनेसेस में पैसा लगाते हैं, जो न्यू एज बिजनेसेस में पैसा लगाते हैं, हाई रिस्क ले सकते हैं, तो पोर्टफोलियो का एक बहुत छोटी कैपिटल जो खत्म भी हो जाए तो उन्हें कोई फ़र्क ना पड़े, तो एक बार इस गिरावट में खरीदारी की ओर देख सकते हैं। अगर यहाँ पर ये प्रॉब्लम सॉल्व रिजॉल्व आउट होती है तो काफ़ी बड़े रिटर्न्स यहाँ पर बन सकते हैं। ये बहुत high risk high return category वाला शेयर बन चुका है। ऑलरेडी बिजनेस भी ऐसा ही है, लॉस मेकिंग कंपनी है और कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इश्यूज अलग से हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत हाई रिस्क अगर आपकी एपेटाइट है या पर्टिकुलरली आप उस तरह के इन्वेस्टर हैं जो इस तरह के बिजनेसेस में पैसा लगाते हैं और ये अप्रोच के साथ लगाते हैं कि अपना डाइवर्सिफाइड करके थोड़ा-थोड़ा पैसा आठ दस ऐसे बिजनेसेस में डाल दिया, एक भी चल गया तो बाकी को कवर कर लेगा, उस मेंटालिटी से जैसे पीई फंड्स पैसा लगाते हैं, अगर उस मेंटालिटी से आप यहाँ इन्वेस्ट करते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पर बिजनेस में ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज है, पर ये कंपनी अपने इश्यूज से कैसे टर्न अराउंड करती है वो एक देखने वाली बात होगी। फ्रेंड्स, फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने चैनल ease my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.